ग्राम पंचायत में निकली न्टावन हजार से जादा कम्प्यूटर ऑपरेटर की जगहे की भरतियां इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे कितनी वेकैंसी है और क्या इसमें इसबिल्टी होने चाहिए कौन-कौन फॉर्म डाल सकता है और कौन-कौन फॉर्म नही से पूछ सकते हैं मैं हूँ दिपेंद आपका स्वागत करता हूँ हमारी यूट्यूब चैनल सीपी ग्यान में वीडियो सुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ आपको कि यदि आप पहली बार चैनल पे आये हैं तो वीडियो को लाइक करें एवं चैनल को सब्सक्रा में लगभग 58,189 के आसपास जो विकैंसी निकाली गई है मैं इसको बड़ा करके दिखाता हूँ तो यह विक्यप्ती जंख्या है यह निकाली गई है विकैंसी इनके इनी के बारे में हम बात करेंगे तो सबसे पहले हम इसमें बात करते हैं कि इसको इसकी लाश्ट डेट क और कौन इसको फोर्म भर सकता है तो यह देखते हैं यह है एनेकजर 4 जिसमें दिया गया है ग्राम पंचयात द्वारा सहायक अगाउंट एंड कम इंटी ओपरेटर के लिए आवेदन पत्र 30 जुलाई से 1 अगस्त तक यह जो है आपको सूचना पट बगएर है या जो है जा जमा करने की अबदी अबदी जो है दी गई है इसमें 17 अगस्त 2021 तक आप अपने आवेदन को जमा कर सकते हैं अपने ग्राम पंचयात में और इसके बाद यह जिला पंचयात राज अधकारी कार रहाल है वकास खंडवा प्राप्त जो है संबनत ग्राम पंचयात को जो है आवेदन पत्र जमा करवाए जाएंगे यहां से 23 अगस्त तक ग्राम पंचयात से आपके जिला पंचयात अधके खंडवकास अधकारी के यहां जाएंगे तो इसके बाद ये पूरी जो भरती है ये merit list से पूरा इसका चैन होगा इसमें आपको कोई interview नहीं देना है कोई आपको exam नहीं देना है और इसका पूरा merit से आधारित होगा और इसके बाद निक्ति पत्र आपको लगवक 10 सतंबर तक 8 सतंबर से 10 सतंबर तक आपको निक्ति पत्र दिये दिये जाएंगे यानि कि इस calendar के अनुसार इस बिग्यप्ति के अनुसार ये ये जो है विकैंसी बहुत ही जल्दी करवाई जा रही है और इसका result भी बहुत जल्दी जो है कर दिया जाएगा open तो अब इसके बाद हम बात करते हैं कि इसको कौन-कौन भर सकता है और कौन-कौन नहीं भर सकता है इस फारम को तो आप देख सकते हैं इसमें एक पेज पर लिखा हुआ है मैं दिखाता हूं देखिए ये आरक्षण ये पांचवे नम्मर पेज पर लिखा है आरक्षण इस आरक्षण में आप देखेंगे कि जो लोग इस जो पंचात के चुनाव हुए हैं उनमें जो प्रधान चुने गए हैं जिसे आपका प्रधान जि कहने का मतलब अनसूचित जाती, अनसूचित जन जाती या जनरल जिस जाती का प्रधान है उसी जाती के लोग इस फार्म को भर सकते हैं यानि कि इसमें देखी लिएक उन पंचयात हैं उसी आरक्षण सेल्टनी के पंचयात सहाय का चैन किया जाएगा जिन पंचयातों के प्रधान पद अनसूचित जाती के लिए आरक्षण है उनमें अनसूचित जाती का जिन पंचयातों में प्रधान पद अनसूचित जन जाती के वहाँ अनसूचित जन जाती का जिस जाती का जिस काच्ट से आपका प्रधान बलॉंग करता है उसी काच्ट क लोग इस फारम को भर सकते हैं और इसमें यदि कोई ऐसा ब्यक्ति है जिसके परवार के मुखिया का किया परवार के किसी भी सदस के मौत कोविट में हो जाती है कोविट में ये तो उसको बरीता पहली दी जाएगी ये इसमें प्रापधान है तो अगर कोई ऐसा है आप भर सकते हैं इस फारम को इसका मांदे जो है रखा गया है 6,000 रुपए इसका मांदे है और एक साल के लिए भरती है और आप देख सकते हैं इसमें सुरू से मैं आपको पूरा दिखाता हूँ तो ये देखिए लगवग अंठावन सो से जादा ग्राम पंचा आते हैं तो इनका काम क्या होगा इसके चेन की पिर्क्रिया ये दिखाई गई है साहई का अकाउंटेंट डाटा नियुक्ती के लिए आविदन पत्र बांगे गए हैं और इसके बाद सूचना के प्रकासन की पंद्रा दिन के अंदर आविदन पत्र आपको जमा करना होगा इसके बाद आविदन पत्र सादे कागच पर आपकी सेक्ष के योगता आयू जाती सम्मदित प्राणपत्र के साथ प्रिस्तुत किये जाएंगे यानि कि हाई स्कूल इंटर ग्रिजुएशन यदि आपके पास कोई कंप्यूटर डिप्लोमा है तो इसको भी लगाएं समस्ताविदन प्रसाशन सम्मति के समख्च किये जाएंगे सबसे पहले इसकी भरती एक साल के लिए की जाएगी एक वर्स के लिए समख्च पर रखा जाएगा लेकिन यदि कोई ऐसा बेक्ति है जिसने काम बहुत अच्छा किया ग्राम परदान द्वारा सम्मताव पर रखे जाने चैने बेक्ति द्वारा अनुमंद पत्र ये अनुमंद पत्र के बारे मैं अभी मैं बताऊँगा ये क्या है और इसकी क्या उप्युकता है मैं अभी थोड़ी आगे वीडियो में बताऊँगा तो इसके बाद एक वर्स की अभिदा अभिदी की समख्धा समाप्त होने पर नया चैन उत्पिर के अनुसार किया जाएगा साथ ही एक वर्स तै करने वाले तै कार करने वाले पंचायत कर्मी की सेवा यदि संतोस जनक पाई जाती है यदि कोई ऐसा करमचारी है जो लड़ता जगड़ता नहीं है या प्रधान या सब लोग उससे संतोस्ट हैं तो उसको जो है अगले दो वर्स के लिए किया जा सकेगा उसका नवीनी करना अगले दो वर्स के लिए किया जा सकता है यह देखिए यह लिखा हुआ है मैं आप पड़ पा रहा है इसको तो यानि कि एक साल तो आपकी विकेंसी निकलेगी इसको आपको दो साल के लिए और भी रिनू समय समय पर अपडेट होके रिनू किया जा सकता है अब इनके देखते हैं क्या क्या आपकी इसबिल्टी होनी चाहिए इंटर्मीडियर की परिक्षा उत्रीड कम से कम होना चाहिए या इसके समकर्च कोई होनी चाहिए तो और उम्र जो है आपकी एक जुलाई को 18 वर्स से कम तथा 40 वर्स से आधिक नहीं होनी चाहिए और अनसूचे जाती जन जाती पिष्णा बर्ग के लिए 5 साल के लिए छूट है जो की अनवर्तियों में भी होती है और सबसे बड़ी चीफ पंचाय सहायक एकाउंटेट एंट्री ओपरेटर उसी ग्राम का निवासी होना चाहिए जिस ग्राम के लिए आप अवेदन कर रहे है सबसे इंपर्टेंट बात आपको उसी ग्राम का आपको निवासी होना चाहिए यानि कि आपकी जो वो रहती है आपकी बोटल लिष्ट उसमें नाम होना आवस्याथ है और इसका देखो मान दे मान दे कितना होगा 6,000 रुपए दिये जाएंगे आपको मान दे में जो लोग भरती होंगे उनको 6,000 रुपए प्रतिमाय बुक्तान किया जाएगा इसके बाद आपको जो कुछ दो माय का जो है इसका आपका प्रस्क्षन भी देगी सरकार और इसके बाद आप देखेंगे मैं आपको बताता हूँ ये बहुत इंपोर्टेंट चीज़े 17 नंबर जो कॉलम है सम्मंधियों के पंचाय सहायक इंट्रिव उपरेटर के रूप में रखने पर रोग यानि कि कोई ऐसा ब्यक्ति जो ग्राम पंचयात प्रधान के या उपरधान या सदस या BDC जो होते हैं जनको बोलते हैं BDC ग्राम पंचयात का सम्मंधिय है तो उनको इस भरती में भाग नहीं लेने दिया जाएगा अब भरती से सम्मंधियों और इनके जो है जो संबंधी यानि कि इनके जो निकट संबंधी होते हैं यानि कि घर परवार वाले संबंधियों से मतलब है उनके पिता, दादा, ससूर या माता ससूर, पुत्र, पौत्र, दामांद, पुत्र, बहु, बहन, पतनी, पती, पुत्री, मा, यानि कहीं से भी पिर अब प्रतिवंद प्रतिवंद एक ऐसा यानि कि आप किसी राज सरकार से या किसी ऐसी संस्थां सो निकाले गए हैं तो वो लोग ऐसे भारम को नहीं भर सकते हैं बस इसका मतलब यह है इसके काम बताए गए हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर के दायुत आपको जो है पूरे गा इसका है जो लाभारती रहते हैं गाओं में जीवन यापन करते हैं गरीबी रिखा से नीचे या उपर उनका पूरा डाटा आपको नोट करना है और और यह सारी जो है इंट्री आपको कंप्यूटर पर करनी है और इसके लिए आपको बिदवत टाइम मिलेगा और सारी साफ सफाई की वस्ता भी आपकी होगी यानि कि आपके जो सफाई करमचारी है आप उनसे कहेंगे उनके द्वारा आप पूरे जो है इसके जो है साफ सफाई के लिए उनसे साफ सफाई करवाएंगे और जो है उनकी अगर आपके गाओं में एक से जादा लोग हैं तो उनको ड्यूटी रोश्टर के अनुसार यानि आप सिप्ट बाई सिप्ट ड्यूटी लगा सकते हैं इन में ग्राम पंचास से सम्मंदी समझ दस्तावेज की कार्याले में उपलबता आपको कौन कौन से दस्तावेज कम्पलीट करने है बिभिन योजनाओं से स्रोत धनरासी का विवरण निरगन बीपियल परवार की सूची बिभिन योजनाओं के पार्थ लाब भरती आप जो राज सरकार जो योजनाय चराती हैं उनमें कितने लोगों को lah tap Detective के लिए आवेदन पत्र होना चाहिए उसका प्रिंट होना चाहिए और इसके बाद ये जनम मित्रिवनापार चीजें लिखी हैं यह आपको computer पर अपलोड करनी है एवं महत्पूर्ण जानकारी देनो योग डिश्ट पे ले बोर्ड आपको बनाना है जो आपकी जानकारी रहेंगी आप उसमें लिखेंगे और यह सही आप पढ़ सकते हैं इसमें बहुत सारी चीजें इसके बाद आता है आपका फॉर्म कुछ आपको कंप्यूटर खरीदने के लिए ग्राम पंचाद दौरा कुछ एक लाग पशत्तर हजार रुपया मिलेगा जो कि दिया गया है आपको यह कंप्यूटर बगएर है और यह CCTV कैमरा डेक्स्टाप कंप्यूटर जो यह चीजें लिखी है यह तमाम चीजें यह आपको खुद खरीदने है यह सरकार आपको नहीं देगी आपको पैसा दे दिया जाएगा जिसकी डिस्केप्शन बगएर है यह डेक्स्टाप कैसा होना चाहिए और यह इनका सब कुछ कितना IPS से Intel-i310 जनरेशन का आपको कंप्यूटर प्रोसिसर लेना है यह सब चीजें इसमें दी गई है विग्यप्ति में पहले ही से प्रिंटर के बारे में जानकारी दी गई है यूपीएस के बारे में यह सब चीज अब आता है आपका फॉर्म जो की एनेक्सर टू पर बना हुआ है पंचाय सहायक अकाउंटेंट कम डाटा एंटरी आपरेटर ही तू आवेदान तो सबसे पहला तो आप हाल का ही जो फोटो खीचें खिचवाएं अपना और इस पे चिपकाएं यहाँ पर नम्मर एक में अपना नाम डालना है पिता का नाम डालना है जनमतिती जैसे आपके EU एक जुलाई 2021 को आप कितने बर्स के कितने महीने और कितने दिन साधव य County अपना पूस्टाल एड्डेस देवार का पता होना चाहिए होगा आप उसे लिखेंगे और यहां पर अपनी सारी सेक्षिक योगता हैं हाई स्कूल इंटर बीए बीए सी या कोई कंप्यूटर ऑपरेटर या ऐसा कोछ है कंप्यूटर डिपलॉमा है वो लिखेंगे यदि आपको कोई इससे पहले का कार का कोई अनुवा हो है तो वो लि करत हुए हैं कोविड-19 की बज़े से कोरूना की बज़े से उनके जो है बारेस हैं या उनके परवार के हैं तो यहां पर हां लिखेंगे अत्वा नहीं है तो नहीं लिखेंगे और इस पर हस्ताक्षर करना जरूरी है आप अपना हस्ताक्षर करें जैसा आप करते हैं और ड जीजों को सर्तों को मानते हैं और अपका गाम ग्राम का नाम माय इतने दिन के लिए हमें इनके दावित्तों को दिया जा रहा है और इसमें आपको आप देखेंगे यह सब पढ़ेंगे और इसमें आप यहां पर प्रथम पक्ष यानी प्रधान और दती पक्ष यानी की आप स इसके बाद आपको यहां पर गवाय की जरूरत पढ़ेगी। दो गवाय गिराम पंचयात की तरफ से नामत होएंगे। और दो गवाय आपकी तरफ से होगे। इनके नाम, पिताका नाम, निवासी, हस्ताक्षर और डیट। किस डیट में आपने आपने सैन करें हैं। यह के फॉर्म जमा करने तक आप बिलकुल मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मैं आपको पूरी कोसिस करूँगा आपको जल्द से जल्द उसकी जानकारी देने की तो आसा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा यदि वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब् स्काइब करें जेहन जेवार।